आपनी मुलागात कर आवेशे न बातों खरी शाल कर दोज़ बद्धाज करोडो संगीत ना चाहगोंने डोलता करी दिदा अने खटके एक पहचा ना पी के इंडर्ष्थिमा हवे के ओं सिंगर अभी गए और बाकी बदा थाई जाओ खबर दार यह सीज सूरज जगन, सूरज जी आपका सौंगे देखा रहे तरहा है, सूरज आगया है, इतना सूपर हिट सिंगर, अब जो भी गाना, सम्वाल के गाना, क्योंकि अभी कॉंपेटिशन में गवर बंदा आ गया है। सबको अच्छा ही लगता है, जितना तारीफ करो करते जाओ, मुझे तो कोई अत्राज नहीं है तारीफ का, फिर भी, फिर भी, तारीफ का स्टेज तब आता है, जब कोई आपनी स्ट्रगल करता है, फ्लुक शायद इंसान को एक बार हिट कर देता है, लेकिन कंटीनू हिट हो यह मेरे हिसाफ से स्ट्रगल और खुद रियाज जब इस दुनिया में संकित की दुनिया में हा, सुरज जी नाइटीन नाइटीन से केरियर सुरू किया, करीबन 21 साथ, इतनी कडी मेहनत, मोका मिला जब रिकरग्नाइस करने लगे, फॉन पे टून सुनते थे तब मालू हु लेकिन गाना हीट हुआ और सुरज सही में सुरज की तरह भार निकल के सबको रोशनी देने लगा, पनी पहचान दे थी, उस 1990 से लेके 2011 सफर के सर रहा, शुरूआट कहा सोगी थी, शुरूआट तो मेरा इंट्रेस सिर्फ बैंड में गाने का इंट्रेस था मुझे, और वो कभी फिल्म में गाऊंगा, या कभी जिंगल गाऊंगा, मेरा सिर्फ इंट्रेस्ट यह था कि मुझे एक बैंड में गाना है, तो वहां से शुरूआट किया था, लेकिन वो जर्नी बहुत तफ रहा, मतलब अच्छा भी था, लेकिन फिनांशली वगेरा सब बहुत कि मुझे बहुत कुछ अबजर्व करना और सीखने को नहीं मिलता, मतलब इस टॉट मी अलॉट, इस बिल्ट को मैं पकड़ूगा, आपने बदा है कि कई बार तो ब्रेक हो जाता था, क्या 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 ऐसे हाथ से हुए जो जिन्वन में कभी भी भून नहीं पाएंगे, वो इक तो इंसिदेंट, बॉस ये तो कभी भी भी नेते हुआ, एक बार मेरे पास एक मोडवाइक था, तो मैं पेट्रोल बरने के लिए एटीम में गया और दोसोर रुपया निकाला, दोसोर रुपया निकाला तो वो स्लिप आया, उसमें लिखा वाधा, अवेलिबल बैलेंस थर्टीन रुपीस, तो वो मेरा बैलेंस था, थर्टीन रुपीस, और मुझे कहीं से भी इंकम आने का कोई ये नहीं था, मतलब, there was nothing, जहां से मिल सकता था, तो वो एक इंसिदेंट मुझे मैं कभी भूल ने सकता हूँ, इक कौन से साल की बात है, कब की बात है, शायद थर्टीन रुपीस बैलेंस, एक इतना अच्छा टैलेंट था, जिस बंदे में, एक अच्छी आवास थी, सूरो का गयान था, लेकिन कहीं कोई ऐसी पकड़ नहीं मिल रही थी, जहां जाके अपनी पहचान, खुद के पहचान मनाने का कोई मोखा नहीं मिला था, मैं बात य कि मेरा फैवरेट हो भी था, या तो आपका पेशन था, बैंड, शुरू कि आपने बैंड से, यह बहुत कम लोगों में मिलता है, कई जो सिंगर होते, कोई घराने का नाम देते, लेकिन बैंड, बैंड में जाने का वो सोच कहा सही, क्या पहले से बच्पन से, या किसी ने बैंड में जा सकता है, नहीं, मेरे बच्पन से तो, मैं तो गाता था था बच्पन में, लेकिन कभी परफॉर्मेंस किया नहीं था, क्योंकि मैं बहुत शाय था, तो लेकिन बैंड में गाने का मौका जब मिला, मैंने एक एक प्रोफेशनल मुजिशन से में गिटार सिखने पूरा बैंड था साथ में, और सब लोग ऐसे ही बैठे थे, और मैंने कुछ गा लिया कुछ ऐसे ही, और वो बैंड का सिंगर ने सुन लिया, और उसने का कि वाई दो सिंग बैक अप्स फो दिस बैंड, तो मैंने का ओके, मैं कभी स्टेज पर कभी गाया नहीं था तब तक और ठीक है, तो प्राक्टिस रूम में गये हम लोग और जब पहली बार मैं प्राक्टिस रूम में जाके माइक पर गाया, उसी दिन वो मुझे इतना मतलब, इन इंग्लिश अडिया, इस फेल्ट सो राइट, कि मैंने वहीं पर ठाम लिया कि इस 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 बाद आए में ग कभी भूलने सकता, क्योंकि एक टर्निंग पॉइंट था मेरे लिए, तो वहाँ से मेरा फर्स्ट एक शो में था, विद दे बैंड, तो वो जो एक्सपिरियंस था मेरे लिए, इतना अच्छा लगा, इतना एक्साइडिंग था, और ओर ओर्डियंस रियाक्शन वो सब पहला शो किया था, वो सब प्रोफेशनल मुजिशिंस थे, और वो बैंड एक ही शो किया, उसके बाद वो डिस बैंड हो गया, तो फिर बाद में मैंने खुद का एक बैंड बनाया और हम लोग शो करते रह गया है, तो सूरजी, सूरजी, वो आपने बदा कि वो तर्निंग तो सूरे ना सुनना चाओंगे, गाना तो, एक इंगलिश गाना था, हिंदी तो मैं अभी-अभी शुरू किया ऐक साぎए, तो बढ़ा उसका या धरा, बोटेवा, था, गाना या था, ओर रो अलк नेम गाना था, ओल फिर नेम अवर्ट, रोल, अल फिर नेम अवर्क इन रो बूल ऑल बने नेम अव राक ऑपी सिरोक की रोक की स्टोर्य आगे चलाएंगे लेकिन यहां पे एक छोटा सा वात वह प्रेक का दर्सेंग विदरो ब्रेक पचीन एक मुलाकात रिक्वेश्ट करेश वापने सूरण जी साथे के चर्श्मा वगरपन आपने ब्रेक पचीना प कर दर्सेंगे ब्रेक मुलाकात रिक्वेश्ट करेश वापने सूरण जी क्या हम आपको उसी असली निगाहों के साथ देख सकते हैं मेरा प्रब्लम है कि मेरा एक आग सूजा हुआ है इसले मैं पहरा आने तो मैं कभी पैंता नहीं मतलब इंटिव्स में तो नहीं पैंता कांफिडेंस बेलकुल भर गया लोगों में भी सोच लिया स्विकार कर लिया कि यस इस बंदे में ताम है बले बैंट का जो भी हुआ लेकिन एक आर्टिस के तोर पे एक रेकोगनाईज करने लगे सुरण जी को बात में क्यों यह बात तो मैं यह जो इंसिदेंस बताया है यह 1988 का इंसिदेंट है तो सही शुलवात हुई उसके बाद है यह बहुत साल लगा उसके बाद जब जब मेरा पहला रेकोर्डिंग एक्सपिरियंस के लिए बहुत साल लगा उससे पहले तो बहुत कुछ हुआ मैं एक बैंड मेरा तहां जो मैंने खुद ने फ़ॉम किया था क क्रैसिस और हम लोग कोशस करते थे इन और बमे और फिर बार में मैं हॉं गॉंक ओंग में था दो साल और वहां पहे भी मेरा मैंने अग बैंड फॉम किया तो वो सब करने के बाद भी वापेस में वंबे में आया, एक चक्रवीव करके बैंड में सिंगर बन गया, फिर उसके बाद जाके, मुझे रेकॉर्डिंग इंडस्ट्री में आया, तब भी जाके कुछ लोगों को मेरा नाम पता लग गया, और फिल्म में तो उसके भी बाद जैसे कही बाद हमने सुना है, फिल्म इंडस्टीज में तो बहुत सारे पापाट बहुते हैं, किसी गोड़ फादर बना पड़े रेकॉर्डिंग की दुनिया की बात करे क्यों कि इसकी बात है बहुत काम ही है, बहुत बहुत अप स्थे बहुत रगले, या तो मेरा सीधा स किर देखर में कर दाथना कर लोग खाल है कि अगर दूल शींडिकेट चलता है कि गौडफाधर चाहिए अगर दूल नहीं है तो बहुत अच्छे सिंगर है कि गर्धिश्म है मेरा कोई Godfather नहीं है, मेरा कोई ऐसा influence है भी नहीं, मतलब जो भी मुझे काम मिला है, वो लोगों को requirement था, ऐसा singer का मेरे जिसा, तो अगर कोई Godfather होता तो मेरा career बहुत पहले बन चुका होता, ऐसा कोई support होता, मेरा Godfather का मेरा meaning इतना clear नहीं है, लेकिन लेकिन गोड़ फादर अगर मानेंगे आप तो बस उसी वक्त को मानेंगे कि जिस वक्त पे आपको सही मौका मिल गया या तो सही इनसान मिल गया जो जिन लोगों को need था, एक अच्छे से singer की एक ऐसी आवाज, जो आपकी pattern है, उसी pattern वाली आवाज की जिनको जरू होती, वही वक्त शायद आपके लिए गोड़ फादर था, क्या मानते की रोक, उसके बाद जिंगल, उसके बाद फिल्म, जिंगल की बात करेंगे, रोक की बात यहां कहीं हम थोड़ी आदी छोग देते, जिंगल की दुनिया भी एक अलग दुनिया है, शायद आवाज लोगों तक पह कि सूरज है, उते गया अशे को जिंगल की बात करेंगे, सूरज जी तो बात यही पर आक अटकती है, कि वो आवाज है कई लोगों तक पहूंती है, लेकर मालूम नहीं पड़ दे, वह एक्स्पोजर नहीं मिलता है, इस़ जिंगल के सिंगल के हिसाब से सही में सही में सही म जैसे कि आपने कहा है, कि जिंगल्स में क्या होता है Nu Word के समय सोग्स करेड़िट नहीं मिलता है किसी को पता नहीं रहता है कि Mov और गाया है कुछ यह जिनल में क्योंकि यह और कुछ इए खेचना के वा आए कुछ दुस्त अर्डेग्क। जिंगल में पूरा सॉंग में प्रोड़क का कोई मेंशन नहीं है सिर्फ यू और इन इस बीटिफुल वर्ल और वगरा वगरा तो क्या हुआ कि कही लोग को ऐसा लागा कि वह एक फॉरंड सॉंग है और इन लोग ने ये फिल्म पर चाप दिया इस पर ये फिल्म पर कि मुझे कोई भूला नहीं रहा है तब मुझे पता लगा तो लोगों को फिर भी मतलब आम लोगों को तो पता नहीं लगा लेकिन तो फिर इस तुडियो सर्कल्स में, फिर्म दे साउंड एंजिनियर, मुजिक डिरेक्टर ऐसा करके वर्ड प्रेड होने लगा, तब जा के मुझे काम मिलने लगा तो उसके लिए वर्ड प्रम लगा तक मुझे काम मिल रहा था जब तक नाम नहीं पहुंचा कि ये गाया है सूरज जय करने तब नहीं ये खुबसूरत आवाज जब हमारे सामने बैठी है, तो हम चाहेंगे कि कई बार खुला टीव में हमने सुनाया कि इसी मधूर आवाज में हमारे सामने हमारे विवर्स पी देखे कि उसी आवाज के जोब दोस्काइब एक गडिस ब्यूटिफूल बार यू इन दिस्टोड आरे विडियो एक र्धंडूब विडिये स्ट्रीम्स गोवाइब You and I in this beautiful world All three Melody important होता है No doubt लेकिन उसमें वो melody में अगर words अच्छा हो तो वो song memorable हो जाता है और उसका composition जिस तरह बनाया जाता है कभी क्या होता है कि एक बहुत अच्छी melody को बहुत सारा music लेकर भर देगा तो उसका मज़ा चला जाता है कभी कभी minimalistic अच्छा रखता है कभी कभी जरूरत है बहुत सारा music रखना जरूरी होता है तो उसका combination ही यह है मतलब is the right thing मतलब one thing is not more important than the other Okay, okay, okay अगेन एक का वाक्त हुआ है छोटे से ब्रेक अधर्शक विद्रोग ब्रेक पछीना अंतीन तबक कामा एमनों super hit song Three Idiots ना song vision नी जरजा का रिशो इतना ना कर विरामान विरामाथ वरी वाँ साधाच अपनों कारेगर मती थी मा सुरज जी यह सब तो हो गई चलते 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 बहुत सारी तकलीफे उठाली दीरे दीरे नाम होने लगा लेकिन लेकिन सुरज जी की सही पैचान मिली उस Three Idiots के गाने के साथ अचानक सुरज जी को बुलाने लगे लोग सुरज जी ने इतना अच्छा जिंगल भी दिया था लेकिन टाइम लगा लोगों तक कहुँचने में कि यह सुरज जी का जिंगल है लेकिन उस गाने ने, Three Idiots के गाने ने सुरज जी को चोटी पे मिठा दिया उस गाने की स्टोरी के बारे मैं बात करा जाएगे मैंने शांतरु मोहित्रा जो म्यूजिक डिरेक्टर है उनके साथ एक जिंगल पे एक काम किया था एक जिंगल का भी नाम याद नहीं लेकिन हम लोग एक रेकॉर्डिंग कर रह थे साथ में तो उन्होंने का कि One day I'll make you sing one song Okay इसा करके वो चले गए मतलब जाते जाते बोलते गए वो I like your voice यह वो करके चले गए तो मैंने वहला कि ठीक है आप बोलते रहते हैं तो आप बहुत सारे लोग ऐसे सब बोलते हैं लेकिन पता नहीं क्या तो मैं सचा इसी बोल दिया होगा तो दो साल के बाद उनका फोन आया कि मैं तो बूली गया था वो इंसिडन के बारे में जैसे सब तो फिर वो दो साल के बाद बुलाया कि बुलाया कि there is this song I want you to sing और ठीक है तो मैं गया एक स्टूडियो में गया वहाँ पर इसा बॉक्स से काड़ बॉक्स जैसा रखा हुआ था उसके अपर 3D लिखा हुआ था तो मुझे मुझे पता भी नहीं था मुवी का नाम किया है तो मैं महला 2Ds कूँ लिखा एक बॉक्स पर 3Ds कूँ लिखा है और वो मैंने गा दिया सुंग गा लिया और यही गाना तरी इडियोट का सुंग और जब मैंने वह गाना गाया उर स्कृप्ट भी अप्लीट नहीं हुआ था उस स्टेज पे था मूवी मेरे खाल से यह सुंग पहला सुंग था जो उन्होंने रेकाड किया तो मेरे लिए हर रिकॉर्डिंग इंपॉर्डिंट है और जब तक घर पुझता हूँ भूली जाता हूँ क्या गाया तो मैंने गा के चला गया फिर बाद में जब फिल्म रिलीज होने आया तो हम लोग इंटर्व्यू दे रहे थे रेडियो पर टीवी पर तो शांतनु मैय और स्वानन जिसने निरिक्स लिखा हम लोग एक रेडियो स्टेशन पर इंटिव्यू दे रहे थे तब ही उन्होंने काया कि उन्होंने ये सौंग लेकिन उतना भी डिसाइड था कि अगर प्रोडियूसर या डारेक्टर ना भूलेंगे तो भी वो गाना या तो बदल देंगे लेकिन सिंगर को नहीं बदलेंगे है, वो मेरे लेए बहुड बढ़ी बात है कभी ऐसा कभी हुआ नहीं मेरे लाइफ में पहले है, और उसके बात भी नहीं हुआ है लेकिन इसके यह सौंग मूद इतना है कि कोई एक कंपोजर कोई मुजिक डिरेक्टर कोई इस सिंगर को इतना प्यार करें या तो सिंगर को ये गाना लिखे क्योंकि शायद पास्ट में कई लोगों ने सुना था राजकबूर देवानंद अच्छे अच्छे मेकर जो थे वो कई बैनर ऐसे चाहते थे कि ये गाना इसी सिंगर के लिए लिखा जाए शायद इतने साल के बाद ये इंसिडेंट हुआ है शायद मेरे साथ तो ये पहली बार हो रहा है और मैंने जब सुना भी नहीं था इनी रीसेट पास्ट अब कभी किसी के साथ हुआ मैंने कभी सुना नहीं मैं किसी ने इंटिव्यूज में भी किसी ने कहा नहीं तो बहुत बढ़ी बात है अगें अगें मैं चोड़ नहीं सकता है इस गाने को आपके मुझे सुने भी नहीं है सारे उम्र हम मर मर के जी लिए एक बल तो अब हमें जीने दो जीने दो ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-ना-न तो मेरा तो मेरा फ्लासिकल ट्रेनिंग तो है नहीं मतलब ज्यार मज़र ट्रेनिंग मिलाने। किया नहीं रहा हूं है। लेकिन मैं करता हूं। मतलब शो के पहले और रिकॉर्डिंग से पहले और इक्रणिड्ड पर तौर मैं करता हूं। तो इतना मतलब दो तीन गंटा बेटके वो सब में करता हूं, वो कभी किया है, नहीं मतलब इतना, तो जितना है उतना ही है, मेरा मतलब, क्या होते हैं, अगर आप मुझे एक क्लासिकल टाइप गाना गाने बोलेगा तो मैं का इनी सकता, क्योंकि मेरा है ही नहीं, वो पूर्ड पादर नहीं ता लेकिन एक बात में हैं पुछना चाहेंगा कि इस यौर मतलब गोड़ फादर नहीं लेकिन एक गुरू जहां से आपको कहीं प्रेड़ना मिलती है इस कंटीनू एक ऐसा इंस्पिरेशन बिलता रहता है कि यस मुझे इनके जैसा बना है कोई ऐसा आ जो कही साल से एक नहीं कभी कोई है इंस्पिरेशन तो मैं कही लोगों से हो जाता हूं लेकिन एक एक विक्तिया इसा कभी हुआ नहीं मेरे लाइफ में मेरे खाल से मेरा कोई गुरू भी नहीं मिला अभी तब बड़ी बात होगी कि अभी तब गुरू नहीं अच्छा यह एक एक और्फन जेसा ट्रीटमेंट मिलता है राउक मुजिक को, तो मेरे खाल से कोई सीरियसली नहीं लेता है राउक मुजिशन को, मेरे खाल से इसकी वज़े से शायद मुझे कोई कौपर गुरू कंट्निउस यह बारे में क्योंकि रॉक स्टार्ड या तो रॉक सिंगर होता है और के साथ related आपी होता है हुआ ना यह हिंदुसान की जनता है या तो इस मुजिक इंडेस्टी के साथ related जो भी लोगे यह डिफरेंट टाइप का बियर ओ कानों में अलग टाइप का हट के चर्श्मा पहनने का हट के टोबी बहनने का उनको लंबे-लंबे बाल या तो ऐसे गले में माला पहने हुए ऐसे लोगों को ज्यादा आदी ऐसा लगता है कि उ अगर आप मेरा जो बच्पन का भी फोटो देख विए उसमें मेरा जैकेट है तब मेरा रॉक का कोई कनेक्शी नहीं नहीं था तो अब पहले सही यह फिदर अथी कि ऐसे ही रहना है अब बच्पन की बात बच्पन की बाते करते हैं क्या बच्पन का को एसा हाथसा जो क्या बच्पन का कंवरे मेरा तिमिड नंचला नहीं कि असा था जैणा तो बीजा इसी कौई मेरा एक इंग इमिज के वारे में इतना सोचता नहीं हूँ क्या है कि मैद बहुत सारे स्कूल में गातला बादर तैंब आप सेवंग स्कूल बादल चुका था वो क्या वो है, okay कई स्कूल में मैं सिर्फ तीन मेने, चार मेने पड़ा हूँ, फिर वहां से दूसरा स्कूल हमने सुना कि गुजराती में भी कुछ सुरजी के आवाज हमको सुनने मिलें गुजराती फिल्म में भी गाना गाय तो उसकी थोड़ी बात करेंगे सुनने को मिलेगा उनका यह विचार है तो मैं, I want to respect that मुवी का नाम है केवी रीते जैश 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 विच वे तो गो है केवी रीते जैश और उसका बंबे में रेकॉर्डिंग हुआ था और जब उन्होंने फोन करके मुझे बुला कि हम लोग एक गुजराती में रॉक सॉंग कर रहे और फर्स टाइम है जो गुजराती में एक रॉक सॉंग कर रहे हम लोग तो कभी किसी ने भी किया ने पीस से पहले तो मैं भुला ठीक है गाना बेज़ दो मैं सुनता हूँ तो सुना दो मुझे अच्छा लगा ठीक है करते हैं चलो कौन से सिंगर है इंडिस्ट्री के, Hindi Film Industry की बात करो जिसकी आवाज आपको सुनी पसाद है उनके गाने आपको सुनने पसाद है शंकर मादेवन और उनका और और अविन कैलाश कहर कैलाश कहर है उनको लाइव भी मैं देख चुका हूँ कैलाश कहर को आज इंकलता है है। इंडियन पॉलिटिशन के बारे में क्या के ने हैं? कुछ ने के ने हैं मुझे उन लोग के बारे में, क्या के रहे हैं। सब पॉलिटिशन और अब तक जो भी हो रहा है, मतलब पॉलिटिशन, करप्चिन सब एकी वर्ड लगते हैं अजकल, अभी इतना कॉमन हो गया कि किसी को भी पूछो पॉलिटिशन, तो फर्स्ट वर्ड जो मन में आता है, करप्चिन, टाइसा हो गया है अब यहां पर और हमेशा जब से मैं जन्म लिया तभी से मैं इसी सुनता हूँ अफसोस उस वक्त हुआ था लेकिन अब जब देखता हूँ वो जो इंसिडेंस जो एक दो इंसिडेंस है ऐसा लेकिन अब जो अब जब पास में अभी देखता हो तो ऐसा लगता है कि वो अगर वो इंसिदेंस नहीं होता तो मुझे बहुत कुछ सिखने को नहीं मिलता मेरा पेला शो ही जो जिस बैंड के बारे में मैंने बता है हम लोग का एक शो किया और फिर एक सेकंड शो था और हमारा नाव अनाउंस हो रहा था स्टेज पर और मैं जाके डूंड रहा हूँ आदर बैंड मेंबर्स कहां करके तो तीन जड़ मिल गया है तो उन लोग मुझे देखके हैं से स्माइल करके बोल रहे हैं बाकी के दो ज़न तो चले गए तो मैं बूला की लेकिन अनाउंस कर रहे हैं स्टेज में जाना है और मैं एकदब ही एक सिधिड है क्यूकि मेरा सेकंड शो था तो तो आ नहीं नहीं आ रगया क्यूंकि ये फ्रीशो था और सब बैंस फ्री प्र्ले कर ते हिं इन को पटा लग और एक और को और Quel जोग आव तो इन लोग बोला कि हम लोग नहीं बजाएंगे, इन लोग प्रोफेशनल मुजिशन्स थे हैं लोग, तो निकल गया, तो मेरे लिए वो एक बहुत बड़ा, मतलब छोटी सी बात जिसे लगते हैं, तो मेरे लिए बड़ी बात थे हैं, क्योंकि इतना बड़ा दिसपोइनमे जो मैंने सोचा कि अरे बन गया बैंड हो गया, भी हम लोग शो करेंगे, एक शो के बाद वो बैंड ही स्पिट हो गया. क्या गोल है लाइफ में क्या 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 रना वाकी है क्या डिसाइड किया है कि यह तो मुझे करना ही है यहाद मुझे पहुंच रहा है मेरा मेन गोल तो सौंड्स जितना हो सके मुझे सौंड्स कंपोज करना है और जितना हो सके मुझे रेकॉर्ड करना है और रिलीज करना है में गोल तो यही है बाकी सब जो भी है उसका टागेट है एक एक साल का टागेट है लेकिन बाकी जो भी होगा उसके अलावा होते रहेंगे होते रहेंगे Thank you very much and wish you all the best Thank you very much शर्शक मेंदरों आदिव खास्वात सूरज जे साथे आशाराखे के जे ब्रहमाने हीट सौंग्स तेमना आपयाची आवनाला दिवस्वमापन संगीतना चाहकोने आवाज हीट सौंग्स अवारी माने शुन नेक्ट एपिसा नवाथी दिसादे त्याशन देप्शन अबसकार Thank you very much Thank you